गीता के बाबत कई कई सवाल उठते, लोग बाग कई कई सवाल पूछते। अक्सर मैंने देखा है कि इतनी बड़ी गीता याद कैसे है, किसने लिखी? Krishna ने तो कह दी Arjuna से, तो वैसी की वैसी है कि नहीं है? मैं स्पष्ट कर दूं कि संस्कृत बोली नहीं, गाई जाती थी, और जब भी कोई चीज लय में होती है तो याद करना बड़ा आसान होता है। हमें भी कोई आर्टिकल याद करना हो असंभव है, है ना? कोई ऐसे याद करना हो मुश्किल है, लेकिन गाने फटाफट याद हो जाते। पूरी की पूरी हरिवंश राय बच्चन की मधुशाला सबको याद हो जाती। कोई ऐसा नहीं जिसे हजारों गाने याद ना हो। कितना आसान है, क्योंकि संगीत है। फिर सवाल उठता कि ये Krishna ने ही कही, ये युद्ध के मैदान में ही कही? Krishna भी एक कल्पना है, युद्ध का मैदान भी एक कल्पना है। कहने वालों का कुछ जाता नहीं। और आजकल तो उन लोगों का जमाना आ गया है, कुछ भी उटपटांग बात लिख लो, ज्यादा पॉपुलर हो जाती। कैसे भी उटपटांग बात लिख दो, लिख दो महाभारत कल्पना है, बड़ा आसान हो जाता। लिख दो Krishna कल्पना है, बड़ा आसान हो जाता। लेकिन ऐसा नहीं है, साइकोलॉजी में ऐसा नहीं होता। कोई भी व्यक्ति, कोई भी साइकोलॉजिस्ट या कोई भी बात जब आत्मा से निकलती और बगैर आत्मा के निकलती तो एक शब्द उसकी चुगली खा जाता। अगर एक शब्द का Bhagavad Gita में मिश्रण होता तो फट से पकड़ में आ जाता, मैं उसी क्षण बता देता। बड़ा आसान है। अगर कोई चीज क्राइस्ट कह रहे हैं और फिर आप हजारों वाक्यों में क्राइस्ट का एक वाक्य मिला दो, हजारों वाक्यों में क्राइस्ट का एक वाक्य मिला दो, मैं फट से कह दूंगा कि ये क्राइस्ट ने कहा है और ये क्राइस्ट ने नहीं कहा है। क्योंकि आत्मा से निकली बात, वही बात अलग ही होती। इसलिए गीता वैसी की वैसी है, युद्ध के मैदान में कही है, और यही इसका महत्व है। अच्छे से समझ लेना, Arjuna संघर्ष में फंसा है, Arjuna युद्ध के मैदान में फंसा है, और Arjuna वो ही पूछ रहा Krishna से जो हम पूछते। Arjuna की वही परिस्थिति है जो हमारी परिस्थिति है। हम भी एक बहुत बड़े संघर्ष में फंसे हुए हैं। चारों ओर हमारे सिर्फ संघर्ष ही संघर्ष है। जरा देखना, कभी गौर करना, आसपास के व्यक्तियों से संघर्ष, महत्वाकांक्षाओं से संघर्ष, इच्छाओं से संघर्ष, हमारे मन से संघर्ष, व्यवसाय से संघर्ष, हर चीज से संघर्ष, संघर्ष और संघर्ष। Arjuna की जो मानसिक हालत है उस समय कि मैं ये करूं या ये करूं, मेरे लिए ये अच्छा या ये अच्छा, वही हमारी हालत है। 24 घंटे हम संघर्ष में फंसे हैं और हर संघर्ष में पूछते, हर संघर्ष में सोचते कि हम क्या करें तो हमारे लिए बेहतर हो। ये मत समझना कि Arjuna संघर्ष में है, युद्ध के मैदान में है और हम बड़े आजाद घूम रहे हैं। रत्ती भर आजाद नहीं है। हमारा अपने मन बुद्धि अहंकार से भी झगड़ा है, हमारा प्रकृति से भी झगड़ा है, हमारा आपस में भी झगड़ा है, हमारा हर चीज में झगड़ा है। हम उतने ही संघर्ष में फंसे हैं जितना Arjuna फंसा हुआ है। और यही गीता का सबसे ज्यादा महत्व है। ये Bhagavad Gita management of self का सबसे बड़ा शास्त्र है। और ये बात थोड़ा आप बड़े गहरे से अच्छे से समझ लेना। Krishna Arjuna को तीर चलाना नहीं सिखा रहे हैं, बड़े ध्यान से समझ लेना। तीर चलाना Arjuna Krishna से बहुत बेहतर जानता था, है ना। लेकिन जब उसका इंटरनल मैनेजमेंट बिगड़ गया तो हालत ये हो गई कि वो Krishna से कहता है कि मेरे से धनुष ही नहीं उठ रहा है, मैं मरने मारने को तैयार ही नहीं हूं। अगर मनुष्य इतना असफल है तो बड़े अच्छे समझ लेना, इसलिए असफल नहीं है कि उसमें प्रतिभा की कमी है। मनुष्य असफल इसलिए है कि एंड टाइम पे उसका <laughs> मैनेजमेंट ऑफ सेल्फ धोखा खा जाता है, वो अपने आप को मैनेज नहीं कर पाता है, कितनी ही प्रतिभा हो।
आप कितने ही बड़े म्यूजिशियन हो, आप कितने ही बड़े एक्टर हो, आप कितने ही ब्रिलियंट हो, लेकिन जरा सा मैनेजमेंट बिगड़ जाता, सुबह पत्नी से सिर्फ झगड़ा हो जाता, गर्लफ्रेंड फोन नहीं उठाती, पिताजी चार एडवाइस ज्यादा दे देते, या टाई नहीं मिलती, पूरा मैनेजमेंट बिगड़ जाता और कोई प्रतिभा काम नहीं आती। बड़े अच्छे समझ लेना। तो Krishna Arjuna को तीर चलाना नहीं सिखा रहे हैं, Krishna Arjuna का बिगड़ा हुआ सेल्फ मैनेज कर रहे हैं। ये बात थोड़ा अच्छे से समझ लेना। और ये सबका अनुभव है कि जब उसका सेल्फ बिगड़ जाता है तो उसके हाथ में कुछ नहीं रहता है ना। सेल्फ बिगड़ जाता है तो आदमी अपना ही हाथ कांच पे दे मारता है और अपना ही सर दीवार पे फोड़ देता है। अक्कल सब में है, कुछ काम नहीं आती उस समय जब मनुष्य का सेल्फ बिगड़ जाता है। सो गीता मैनेजमेंट ऑफ सेल्फ का सबसे बेस्ट ग्रंथ है और Krishna मनुष्य जाति के इतिहास के पहले साइकोलॉजिस्ट हैं।
My Life in My Words, Krishna, a research-based story of Krishna's entire life. I am the mind, the master key to achieve anything you want. DeepTalks Bhagavad Gita by Deep Trivedi. 18 chapters of wisdom by the renowned author Deep Trivedi. Available on atmanestore.com and all other leading bookstores and e-commerce sites.